करोना वाइरस को लेकर कलेक्टर ने टीबी अस्पताल सहित अन्य अस्पतालों का दौरा किया करोना वाइरस को लेकर टीबी अस्पताल पीसी सेठी, एमवाई अस्पताल, हज हाउस सहित, नीजी अस्पतालों में विशेश वाट बनाए गए हैं करोना वाइरस को लेकर विश्व स्वास्ति संगठन ने इसे महामारी गोशित किया है WHO की गाइडलाइन का पालन करते हुए मत्यप्रदेश सरकार ने 31 मार्च तक सभी स्कूल की चुट्टी गोशित कर दी है वहीं जिला प्रशाशन लगाता करोना की स्थिती पर नजर बनाए हुए है सुमवार को इंदोर कलेक्टर लोकेश कुमार जाटव ने इंदोर शेहर के अस्पतालों में बनाए गए विशेश आइसोलेशन वोड का दौरा किया उन्होंने बताया है कि जिला में अभी तक 15 लोगों के कोरोना वाइरस के सैंपल लिए गए हैं जिसमें से 14 लोगों की रिपोर्ट नेगेटिव आई है वहीं एक मरीज की रिपोर्ट आना बाखी है कोरोना वाइरस के संकरमन अगर कोई आता है तो उसके जो प्रारंबिक तयारी के लिए हम लोगों ने अभी 4-5 साइट्स देखें हैं सबसे पहले MR TV है और फिर हज हाउस भी आज हम लोगों ने निरेशन किया है इसके अलावा हुकुम चंद्पुम पॉली क्लीनिक है वहां भी हम लोग ने दिखा है इसके अतरिक स्रीपुर शेत्र में एक प्राइबेट हॉस्पितल है वह भी हम लोग अभी उसको वेबस्ता है देखेंगे दोगों का लक्ष है कि आवशक्ता पड़ती है तो करीबन 400 से 500 बैट आईजोलेशन के हमारे पास तयार है फॉचुनेटली अपीते करीबन हमने 16 जैंपल भेजे हैं जो सस्पेक्टेट केसिस थी जिसमें से 15 की रिपोर्ट नेगेटिव आई है कलेक्टर जाटव ने लोगों से करोना वाइरस को लेकर अपील करते हुए कहा है कि इससे बचने का प्राथ में कुपाई सावधानी बरतना है भीरभार वाले इलाकों में जाने से बचे और सर्दी खासी होने पर नजदी की डॉक्टरों को तुरंट दिखाएं मेरी लोगों से अपील यही है कि ऐसे जगह ना जाएं जहां पे बहुत ज़ादा क्राउडेड हो और जहां पे इंफेक्शन होने का खतरा हो एक शोशल डिस्टेंसिंग का जो मेंसेज है उसको हम सब को फॉलो करना चाहिए और जितने भी प्रिकॉशन्स एड्वाइजरी जारी हुई है सभी पालन करें क्योंकि एक व्यक्ति को अगर इस तरह का संक्रमन होता है तो एक्स्पोनेशल ग्रोथ से आने लोगों को उसका खतरा काफी उतनुत उत्पन होता है तो मेरा सभी सापील रहेगी कि जो एड्व सब्सक्राइबिक हुमियोपैति और यूना ने पद्धति से भी जो बचाओ किया जा सकता है कोरोना वेरिस से उसको एंटर करके तथा इस्थानी इस तरह को जो हमारे नीजी 18 अस्पताल है उनके भी नाम अंकित करके जिनमें भी हम कोरोना की स्क्रीनिंग करते हैं उनको हम प्रचार सामगरी बनाई हुई है जितने भी शाष की हमारे संस्थान हैं चाहे वो स्कूल हो आंगनवाडी केंद्रों या अन्य समझत संस्थान हो उनमें हमने उनको चस्पा किया है समझत अदालतों के बाहर इसके अलावा पर जो लोक परिवहन के साधन है उनमें भी हमने जागरूप तक फैलाने में लगा हुआ है आप लोगों के माध्यम से हम यह आम जनता से अपील करना चाहेंगे कि वह घब्राएं नहीं बलकि जागरूप बने भीड़बार वाले इलाकों में जाने से बचे मू और नाक को बार-बार हाथ ना लगाएं अच्छी तरह से को पानी से और साबुन से धोएं छीकते और खासते वक्त कप्पे का इस्तेवान करें